Hello friends, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम करेंगे ईवीएस का चैप्टर Cleanliness. Cleanliness यानी साफ सफाई। तो फ्रेंड्स, आज इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि Cleanliness क्या होता है, वाई Cleanliness इज इम्पोर्टेंट और हम कैसे Cleanliness मेंटेन कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर के वार्म अप से। So look here, what Rahul and Riya are doing at home. ये देखिए, ये राहुल है और ये रिया है। ये दोनों क्या कर रहे हैं अपने घर पर? Yes, they are cleaning their home. वो अपने घर को क्लीन कर रहे हैं, उसकी साफ सफाई कर रहे हैं, है ना? आ, क्या आप भी अपने होम को ऐसे क्लीन रखते हो? देखिए, मेड हम सबके घरों में होती है, पर हमारी भी जिम्मेदारी है, हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपने घर को क्लीन करें। तो जैसे कि ये दो बच्चे अपने घर को क्लीन रखने में हेल्प कर रहे हैं, ऐसे ही हम सबको भी अपने घरों को क्लीन रखने में हेल्प करनी चाहिए। Cleanliness is very important in our lives. Cleanliness बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी लाइफ में। It refers to keeping our body and surroundings clean and tidy. तो Cleanliness क्या होती है? Cleanliness होती है हम अपनी बॉडी को और अपने आसपास की जगह को साफ सुथरा रखें, यानी हम अपनी बॉडी को भी क्लीन रखें और अपनी सराउंडिंग्स को भी क्लीन रखें। इससे क्या होगा? इससे हम हेल्दी रहेंगे। Cleanliness कीप्स अस हेल्दी. जब हम अपनी बॉडी को भी साफ सुथरा रखेंगे, अपने घरों को भी और आसपास की जगह को भी, तो इससे हम हेल्दी रहेंगे, हम बीमार नहीं पड़ेंगे। So we must maintain cleanliness in our home, school and public places. इसलिए friends, it is necessary that we maintain cleanliness, कि हम Cleanliness, साफ सफाई मेंटेन करें अपने घर में भी, अपने स्कूल में भी और पब्लिक प्लेसेस में भी। ठीक है, तो अभी मैंने आपको Cleanliness का मतलब समझाया, ये भी बताया कि वो क्यों जरूरी है। अब हम सीखेंगे कि हम कैसे Cleanliness मेंटेन कर सकते हैं। उसके अंडर सबसे पहले हम पढ़ेंगे how to keep your body clean, यानी कि हम अपनी बॉडी को क्लीन कैसे रख सकते हैं। So first point is brush your teeth twice a day, in the morning and before going to bed. So friends, सबसे पहली चीज जो अपनी बॉडी को क्लीन रख ले, रखने के लिए हमें करनी चाहिए, we have to brush our teeth twice a day, यानी दिन में से दो बारी हमें अपने दांत साफ करने चाहिए, ब्रश करनी चाहिए। एक तो जब हम उठते हैं मॉर्निंग में, और रात में सोने से पहले, बेड पर जाने से पहले अपने टीथ जरूर ब्रश करें। अगर हम अपने दांत साफ रखेंगे तो वो हेल्दी रहते हैं, क्लीन रहते हैं, जर्म्स फ्री रहते हैं।
Second, take a bath daily to keep your body clean. Second thing is that we should take a bath daily. हमें रोज नहाना चाहिए। Next, comb your hair daily. हमें अपने बालों को रोज कोम करनी चाहिए। जब भी हमें एक हमारी बॉडी क्लीन लगती है, एक पूरी क्लीन लुक आती है जब हम अपने बालों को अच्छे से कोम करते हैं। Use a clean towel every day. Friends, रोज हमें साफ टॉवल यानी तौलिया यूज करना चाहिए नहाने के बाद। Cut your nails regularly. Yes, जैसे कि आप इधर देख सकते हैं, हमें अपनी मदर से या अपने फादर या अपने ग्रैंड पेरेंट्स से अपने नेल्स रेगुलरली कट करवाने चाहिए, क्योंकि जब हमारे नेल्स बड़े होते हैं तो उनमें जर्म्स हो जाते हैं, उनमें गंदगी जाती है जो जिससे हम क्लीन नहीं लगते। इसलिए हमें नेल्स अपने हमेशा ट्रिम रखने चाहिए, तो रेगुलरली उनको कट करवाना चाहिए। तो ये मैंने आपको कुछ पॉइंट्स बताए how to keep our body clean. ठीक है, अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे how to keep your surroundings clean. Surroundings यानी आसपास, जो हमारे, हम जहां पर हैं उसके आसपास की जगहों को हम क्लीन कैसे रखें। तो सराउंडिंग्स में सबसे पहली चीज जो होती है वो है हमारा घर यानी our home. So first let's understand how can we keep our home clean. Sweep and mop the floors every day. Friends, हमें अपने घर में जो फ्लोर्स हैं उन पर रोज स्वीप और मॉप करना चाहिए। स्वीप यानी जैसे कि ये झाड़ू, झाड़ू लगानी चाहिए और मॉप यानी जैसे कि ये पोछा, हमें पोछा लगाना चाहिए। इससे हमारे जो फ्लोर्स होते हैं वो बिल्कुल क्लीन रहते हैं। Always keep your bedroom neat and tidy. हमें हमेशा अपने बेडरूम्स नीट और टाइडी रखने चाहिए। बेडरूम्स ही नहीं फ्रेंड्स, बाकी जो सभी रूम्स हैं हमारे, हमें उनको भी नीट और टाइडी रखना चाहिए। तो आप इसमें अपनी कैसे कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं? आप जो बच्चे हैं इसमें ऐसे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं that you can keep your toys and books in place. आप अपने टॉयज और बुक्स को हमेशा उनकी जगह पर रखें। जब आपने उनको यूज कर लिया तो keep them back in their place, उनको फैलाकर मत रखिए। इससे आपका जो रूम होगा वो हमेशा टाइडी दिखेगा, नीट एंड टाइडी दिखेगा। Make sure that your bathroom and toilet are clean and odourless. और नेक्स्ट पॉइंट है कि हमें अपने घर के बाथरूम और टॉयलेट्स दोनों ही क्लीन और ऑर्डरलेस, यानी साफ और ऑर्डरलेस का मतलब है कि उनमें से स्मेल नहीं आनी चाहिए, स्पेशली टॉयलेट्स में। तो हमें इसको we have to make sure कि हम अपने घर के बाथरूम और टॉयलेट्स को हमेशा क्लीन और ऑर्डरलेस रखें। Keep windows open to let in fresh air and sunlight. Yes friends, दूसरा एक तरीका ये हो सकता है कि हम अपने घर की विंडोज को मॉर्निंग में स्पेशली खुली रखें, जिससे कि फ्रेश एयर भी आए और सनलाइट भी आए। तो जब सनलाइट आती है तो हमारे जो जर्म्स होते हैं घर में वो भी मर जाते हैं। तो इस तरह से हम अपने होम को, हम घर को अपने साफ रख सकते हैं।
अब नेक्स्ट जो चीज हमारी सराउंडिंग्स में है वो है हमारा स्कूल। फ्रेंड्स, हम बहुत सारा टाइम स्कूल में स्पेंड करते हैं, so it is very necessary that we keep our school clean. So let's read those points now. Do not throw waste paper और plastic items in your classroom. देखिए, हमें कभी भी कोई भी जो गार्बेज है, चाहे वो वेस्ट पेपर हो चाहे कोई प्लास्टिक आइटम हो, हमें ऐसे उसको क्लासरूम में नहीं फेंकना चाहिए। हमें हमेशा डस्टबिन में कुछ भी अगर हमें फेंकना है, डिस्पोज ऑफ करना है, तो डस्टबिन में फेंकना चाहिए। Keep your books, tiffin box and water bottle at proper place. Yes, जो हमारी बुक्स हैं, टिफिन बॉक्स है, वाटर बॉटल है, उनको हमें उनकी जगह पर रखना चाहिए। अब देखिए, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये जो स्टूडेंट्स हैं ये अपनी क्लासरूम को क्लीन कर रहे हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि हम स्कूल को, अपने क्लासरूम को भी क्लीन रखें। Use a dustbin while sharpening your pencil. अगर आपको स्कूल में अपनी क्लासरूम में अपनी पेंसिल को शार्पन करना पड़ता है तो अपनी डेस्क पे मत शार्पन करिए, डस्टबिन के पास जाइए और वहां पे उसको शार्पन करिए, जिससे कि जो उसका कूड़ा है वो डस्टबिन में ही गिरे। Do not throw leftovers in the school playground. अब कई बार जो स्टूडेंट्स होते हैं वो स्कूल के प्ले ग्राउंड में जाकर लंच करते हैं, तो जब उनका लंच फिनिश होता है, अगर कुछ लेफ्ट ओवर यानी कुछ खाना बच गया है तो हमें उसको स्कूल के प्ले ग्राउंड में थ्रो कभी भी नहीं करना चाहिए, वो बिल्कुल रॉन्ग है। Next point is do not tear papers from notebooks. Friends, आपको अपनी नोटबुक से पेपर्स, उनके पेजेस नहीं फाड़ने चाहिए और उनको ना ही ऐसे थ्रो करना चाहिए इधर उधर। Do not write on the classroom walls. देखिए, वॉल्स पर, क्लासरूम की वॉल्स पर, दीवारों पर कुछ भी मत लिखिए, उससे वॉल्स गंदी हो जाती हैं, आपका क्लासरूम अनटाइडी दिखता है, तो वो गलत है। तो ये हमने पढ़ा कि कैसे हम अपने स्कूल को क्लीन रख सकते हैं। अब नेक्स्ट चीज जो हमारे सराउंडिंग्स में है वो है पब्लिक प्लेसेस। तो पब्लिक प्लेसेस क्या होते हैं? यानी वो जगहें जहां पर पब्लिक जो है, जो जनता है, वो ओपनली आराम से आ जा सकती है, वो किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है। जैसे कि सबसे कॉमन एग्जाम्पल पब्लिक प्लेस का होता है पार्क। पार्क में आप जाते हैं, आपके नेबर्स जाते हैं, आपके फ्रेंड्स जाते हैं और भी बहुत से लोग जाते हैं। तो पार्क एक ऐसी जगह है जो कि एक पब्लिक प्लेस है, वहां पे पब्लिक आराम से आ जा सकती है। So it is also necessary that we should keep all the public places clean. It is our duty to keep public places clean. We should always throw garbage in the dustbin. तो सबसे पहला जो पॉइंट है कि कैसे हम किसी पब्लिक प्लेस को क्लीन रख सकते हैं, वो है कि हमें जो गार्बेज है उसको हमेशा डस्टबिन में ही थ्रो करना चाहिए। देखिए, आप जो बच्चे हैं, आप पार्क में जाते हैं तो अगर आपको कोई गार्बेज, जैसे कि आप कोई कुछ खाने पीने की चीज लेके गए और आपको वो जब आपने खा लिया, आपने उसका रैपर फेंकना है, तो वो हमेशा डस्टबिन में ही थ्रो करिए। ऐसे पार्क में मत थ्रो कर दीजिए कि कहीं भी डाल दिया, वो गलत है।
We should not burn the garbage at road side. और जो गार्बेज होता है उसको कभी भी जलाना नहीं चाहिए। वो उससे क्या होता है, उससे बहुत ज्यादा पॉल्यूशन होता है, बहुत गंदी गैसेस उसमें से निकलती हैं जो हमारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट करती हैं। We should plant more trees, और हमें ज्यादा से ज्यादा ट्रीज लगाने चाहिए क्योंकि जो ट्रीज हैं वो हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं और एनवायरनमेंट में से कार्बन डाइऑक्साइड और ऐसी और हार्मफुल गैसेस को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो इससे ये हमारी हवा को क्लीन रखते हैं। तो ये अब हमने पढ़ लिया कि कैसे हम अपनी बॉडी को साफ रख सकते हैं और कैसे हम अपनी सराउंडिंग्स को साफ रख सकते हैं। सराउंडिंग्स में हमने अपने घर के बारे में पढ़ा, स्कूल के बारे में और पब्लिक प्लेसेस को कैसे क्लीन रखें, ये तीनों चीजों के बारे में हमने अच्छे से समझा। अब नेक्स्ट टॉपिक है थिंग्स यूज्ड फॉर क्लीनिंग, यानी कौन-कौन सी चीजें हैं जिनको हम यूज करते हैं क्लीनिंग करने के लिए। So here you can see it is a broom. Broom यानी कि एक झाड़ू है जिसे कि हम स्वीप करते हैं अपने फ्लोर्स को। Next this is a mop. Mop यानी कि एक पोछा है जिसे हम मॉप करते हैं फ्लोर्स को। फिर है फ्रेंड्स बकेट यानी बाल्टी, फिर है पानी water. Then here is a duster जिससे हम डस्टिंग करते हैं, अपनी चीजों को साफ करते हैं। Then there is floor liquid cleaner. जब हमारे फ्लोर्स को हमें कभी-कभार ज्यादा अच्छे से हमें साफ करना है, वो गंदे हो गए हैं, तो हम कई बार लिक्विड क्लीनर्स भी यूज करते हैं। फिर नेक्स्ट है वैक्यूम क्लीनर। वैक्यूम क्लीनर हम अपने घर में अपने कारपेट्स को, अपने सोफों को, अपनी चेयर्स को, उनको साफ करने के लिए हम वैक्यूम क्लीनर यूज करते हैं। Then there is a room freshener. Friends, room freshener usually जब यूज करते हैं हम, हम इनको बाथरूम और टॉयलेट्स में यूज करते हैं जिससे कि वहां पे कोई स्मेल ना आए। दे शुड रिमेन ऑर्डरलेस, मैंने बताया था ना ऊपर आपको, तो ये वहां पर यूज होता है। तो ये सारी चीजें हैं जो हम यूज करते हैं क्लीनिंग के लिए। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा चैप्टर Cleanliness. मुझे तो इस चैप्टर को पढ़ाकर बहुत अच्छा लगा। अगर आपको भी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching. See you in the next video. Bye bye.